जिस तरह से ये पहले ही बताया गया था कि अब ड्रग स्मगलर्स की भी प्रॉपर्टी को अटैच किया जाएगा, अब उस पर कार्रवाई करते हुए दो खबरें सामने आई हैं। एक गाड़ी को अटैच किया गया है और एक अंडर कंस्ट्रक्शन घर को अटैच किया गया है। सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि 10 मरले पर एक अंडर कंस्ट्रक्शन घर था जो कि एक ड्रग स्मगलर का था और जिसका नाम बरकत अली मियां बताया जा रहा है, जो कि मियां मोहल्ला पटन का रहने वाला है। और इस घर इस घर से बताया जा रहा है कि कई नशे का सामान जो है उसकी स्मगलिंग होती थी और ये जो केस है ये रजिस्टर हुआ था पुलिस स्टेशन पट्टन में, जिसके चलते लाखों रुपए की जो ये प्रॉपर्टी है इसे अटैच किया गया है। और दूसरी खबर सामने आ रही है, बताया जा रहा है Baramulla पुलिस ने एक हुंडई व्हीकल को, हुंडई आई टेन गाड़ी को जो है अटैच किया है, जिसका registration number DL two A E two eight two zero है। और ये गाड़ी थी अब्दुल रहमान मलिक की, जो कि कलांतरा पाइन से ताल्लुक रखता है। और बताया जा रहा है कि ये जो गाड़ी है, एक एफआईआर दर्ज हुई थी पुलिस स्टेशन क्रीरी में, ये उस केस से ताल्लुक रखती है और इन्वेस्टिगेशन ने ये प्रूव किया है कि इस गाड़ी का इस्तेमाल होता था ड्रग्स को ले जाने के लिए। तो दो खबरें इस वक्त सामने आई हैं, एक पट्टन से और दूसरी क्रीरी Baramulla से। Baramulla की क्रीरी में बताया जा रहा है कि एक हुंडई आई टेन गाड़ी को अटैच किया गया है और दूसरी ओर पट्टन से खबर सामने आ रही है कि लाखों की प्रॉपर्टी को जो है अटैच किया गया है, एक अंडर कंस्ट्रक्शन घर को, जिसकी तस्वीरें इस वक्त आप अपनी स्क्रीन पर देख रहे हैं। तो अब एक बड़ा कदम उठाया गया है, जो भी इसमें मुलव्विस पाया जाएगा नशे की तस्करी में, उसकी प्रॉपर्टी को अटैच किया जाएगा, जो कि एक बहुत अहम कदम है नशे के खिलाफ इस लड़ाई में।